निलम देवी भावी वाड़ पार्शत प्रत्यासी एबं विरेंदर सिंग समाज सेवी की ओर से सभी हाजिपूर नगरवासियों को नव वर्स मकर संक्रान्ती एबं गनतंतर दिवस की हार्दिक सुथ कामनाई निवेदक विरेंदर सिंग वाड़ संख्या 9 हाजिपूर इस वक्त आई हुई है हाजिपूर के वाड़ 9 में और बिरेंदर जी हमसे जूरने वाले हैं विरेंदर सिंग एक्स्क्लूसिब और नेशन टीवी जूरने वाले हैं इनकी पतनी नीलम देवी यहां से वाड़ के भावी परत्यासी होंगी इन से जानेंगे कि इनका चुनावी गाउंपटाव जाने जर्ड़ याका विकास हो वार पानी जल पानी पर दिरोड उसक्त हो जानता कि अभी क्या समस्य है अगर देखा जाय तो पानी सबसे च्वाण है समस्या है रवशात आपए लगता है को यादि निकालने बाले नहीं है और नादी तो भगल में है गंड से पानी नहीं आता है इस पर आप लोग चुनाव खुद लड़ने के लिए सोचे हैं कि जनता जो है खड़ा कर बारी है जनता खड़ा कर पार रही है तब हम लड़ने के लिए तो हम धोरी लड़ते हैं कंडिडेट का क्या नम हुआ निलम देवी अपकी पत्मी है जितते हैं होगा औभिं के नजर में वार्द की नज़से हुआ है किनि काम हुआ एक निससे यहान। आदमी कखिशा आपके लिए है। वी खड़ा हुए है। वर्सात में तो आपका बार्ड भी डूबा हुआ था नाओ चलने की बात कही जा रही है क्या लगता है यहां पे आपके बार्ड कमिशनर रहते सिचुएशन बदलेगा आने वाले दिनों में हाजिपूर के बार नुमर नौका हाजिपूर को नगर निग मशुर का नगर निगम बनाने की बात की जा रही है क्या लगता है यहां ग्रोफ करेंगा सरे नापास करेगा सब्सक्राइब कितना भी यहां बोटर्स है अभी 3500 बोटर है परता 2100 के लगवग है तो नाव मतलब लग रहे हैं तो पूरा दमखम के साथ लग रहे हैं कि ऐसे ही खारा हो गया है अभी जानता की सेवा के लिए अखिव रहे हैं कि नहीं वरता काम है कि जनते के सिवा रतेजादे क्या करते हैं तो आपको पैसा मिलता है तो जनता के सेवा कहां हुआ सब लोग को रखे हुए कुछ सुनपूर के है कुछ यहां गाओं के है ऐसे करके है एक जगा के थोड़ी है नीलं देवी भावी वाड़ पार्षत प्रत्यासी एबं विरेंदर सिंग समाद सेवी की ओर से सभी हाजिपूर नगरवासियों को नववर्ष मकर संक्रांती एबं गन तंतर दिवसकी हार्दिक सुथ कामनाई निवे अडक विरेंदर सिंग वाड संख्या 9 हाजिपूर झाल झाल